तो friends welcome back to my channel. और फ्रेंड आज की इस वीडियो सीरीज में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के बारे में, जो कि आपके BTech 1st Year का काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, जिसका नाम है Engineering Graphics And Design। जो भी स्टूडेंट RGPV यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए हैं या फिर अदर यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए हैं जिनको Engineering Graphics And Design पढ़ना है, उनके लिए ये कंटेंट काफ़ी बेस्ट साबित होने वाला है। तो वीडियो में बने रहिएगा, तभी आपको पूरा कंसेप्ट समझ में आएगा। और अगर आपने अभी जो आने वाला समय अपने इस वीडियो पर दे दिया तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आपका जो Engineering Drawing है, Engineering Graphics Design है, उसमें पेपर में बैक लगने के चांसेस कम हो जाएंगे। क्लियर? तो बेसिकली इस वीडियो में हम लोग कंटेंट को डिस्कस करेंगे, कौन-कौन सी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो सीरीज़ में डिस्कस करेंगे, जो आपका आने वाला अपकमिंग डेज हैं उनमें हम Engineering Drawing के लेक्चर्स को प्रोवाइड करेंगे। तो बेसिकली वो कंटेंट है जिसमें सबसे पहला है आपका स्केल, उसके अंदर दूसरा आपका है इंजीनियरिंग कर्व्स 1, तीसरा है आपका इंजीनियरिंग कर्व 2, और 4 है आपका लोकी ऑफ पॉइंट्स, उसके बाद orthographic projection and conversion of pictorial view into orthographic view, और उसके बाद आपका है projection of point and line, and then उसके बाद है आपका projection of plane, projection of solid, section and development, intersection of surface and isometric projection. Clear? और उसी में हम क्या करेंगे, इसके एग्जाम्पल को भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि Engineering Graphics में एग्जाम्पल का बहुत बड़ा रोल होता है, आपको ये पता होगा। क्लियर? उसके बाद फ्रेंड हम डिस्कस करेंगे स्केल के बारे में, जिसमें हम बेसिक इन्फॉर्मेशन जानेंगे, स्केल के टाइप जानेंगे, उसके इंपॉर्टेंस को जानेंगे, डायगोनल स्केल को जानेंगे, डायगोनल स्केल के एग्जांपल को देखेंगे। उसके बाद हम लोग कंपैरेटिव स्केल्स को देखेंगे, उसके प्रॉब्लम को देखेंगे, वर्नियर स्केल को, स्केल ऑफ क्रोट को। क्लियर? और इंजीनियरिंग कर्व 1 का जो आपका, अ, जो क्लासिफिकेशन होगा वो इस तरह से होगा कि इसके क्लासिफिकेशन को देखेंगे, कॉनिक सेक्शन को देखेंगे, कॉमन डेफिनेशंस को देखेंगे, जो डेफिनेशन होते हैं आपके। और उसके बाद फ्रेंड आपका होगा इलिप्स को, पाराबोला को, इससे रिलेटेड जो आपका एग्जाम्पल का क्वेश्चन होता है उन चीज़ों को, हाइपरबोला को, और method of drawing and tangent and normal को। क्लियर? उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इंजीनियरिंग कर्व, अ, 2 में आपका classification, definition of involute, cycloid, to, uh, trochoids and epicycloid and hypocycloid. उसके बाद आपका spiral and helix, method of drawing and tangent and normal. Clear? उसके बाद हम देख-, डिस्कस करेंगे लोकी ऑफ पॉइंट में आपका डिस्कस करेंगे हम classification and basic locus cases and oscillating links, rotating links. तो फ्रेंड, फ्रेंड आप इसका जो नोट्स है ना, नोट्स आप प्रॉपर लिखते चलिए अपने कॉपी में, नोट डाउन करते चलिए, या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। क्लियर? काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए। ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, जिसमें हम ड्राइंग, ड्राइंग के टाइप को डिस्कस करेंगे, ऑर्थोग्राफिक को डिस्कस करेंगे, प्लेन को डिस्कस करेंगे, उसके क्लासिफिकेशन को देखेंगे, pattern of plane and view को देखेंगे, मेथड ऑफ ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन को देखेंगे, first angle and third angle method को दे-, देखेंगे। क्लियर? और उसके बाद फ्रेंड हम डिस्कस करेंगे conversion of pictorial view into the orthographic view. उसमें हम देखेंगे explanation of various term, first angle method क्या होता है, थर्ड एंगल मेथड क्या होता है, ये सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। क्लियर? और फ्रेंड उसका हम प्रोजेक्शन ऑफ प्लेन में हम देखेंगे प्रोजेक्शन ऑफ प्लेन क्या होते हैं, उसके नोटेशंस क्या होते हैं, क्वाड्रेंट स्ट्रक्चर क्या होता है, और इन चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्लियर?
काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है फ्रेंड, और ऐसा इंपॉर्टेंट शायद ही आपको कहीं मिल पाए। क्लियर? तो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है और RGPV से जुड़े हुए हैं तो ये तो कंटेंट आपके लिए बेस्ट साबित होगा। तो स्क्रीनशॉट लेते चलिए फ्रेंड। आई होप ये वीडियो सीरीज आपको पसंद आएगा ज़रूर, और अपने फ्रेंड सर्कल में भी इसे शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। और इस वीडियो पे जैसा रिस्पॉन्स मिलेगा जल्द से जल्द मैं उसका कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा आपके पास। क्लियर? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है और उसमें हम डिस्कस करेंगे डिफरेंट टाइप ऑफ चीज़ों को और बहुत ईजी तरीके से और फिगर के अकॉर्डिंग आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। क्लियर? और यहाँ पे आप चीज़ों को देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। क्लियर? और फ्रेंड यही आपका कंटेंट था, इस कंटेंट को देख सकते हैं। और फ्रेंड मिलते हैं जल्दी हम अपने कंटेंट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।